आज का अध्याय है Natak Likhne Ka VyakaranClass-12HindiAbhivyakti Aur MadhaymExplantionQuestions-AnswerN.Y। तो पहले हम अध्याय को पढ़ेंगे, फिर हम इस पाठ के कुछ प्रश्नोत्तर देखेंगे। तो नाटक की उत्पत्ति, नाटक की उत्पत्ति कैसे हुई? तो भारतीय नाट्यशास्त्र के प्रवर्तक आचार्य भरत मुनि के अनुसार देवताओं के द्वारा प्रार्थना करने पर ब्रह्मा जी ने ऋग्वेद से पाठ, सामवेद से गान, यजुर्वेद से अभिनय और अथर्ववेद से रस लेकर नाटक नामक पंचम वेद की रचना की। जैसे आप लोग रामलीला देखते हैं तो उसमें क्या होता है, पाठ होता है। क्या होता है? पाठ। पाठ का मतलब क्या करता है कि पाठ्य सामग्री में मतलब कोई कुछ एक्टर डायलॉग बोलते हैं। और सामवेद से गान का अर्थ होता है कि बीच बीच में आप देखते हैं गाना बजाना होता है, तो सामवेद से संगीत लिया गया था। और यजुर्वेद से अभिनय, मतलब आप अभिनय देखते हैं कि कोई राम बनता है, कोई लक्ष्मण, सीता, हनुमान बनते हैं, तो यजुर्वेद से अभिनय लिया गया था। और अथर्ववेद से रस लेकर, कर अथर्ववेद से रस मतलब अथर्ववेद से साज सज्जा लेकर नाटक तैयार किया गया था। और नाटक को ही पंचम वेद की संज्ञा दी गई है। पांचवा वेद कौन सा आपका है? नाटक है। तो नाटक शब्द की उत्पत्ति संस्कृत की नट धातु से हुई है। जैसे रस की उत्पत्ति श्री दास से हुई है, उसी प्रकार नाटक की उत्पत्ति किससे हुई है? नट धातु से हुई है। तो साहित्य जगत की उत्पत्ति नाट्य विधा में, विधा मतलब प्रकार, नाट्य प्रकार में निर्देशक, कथावस्तु और संवादों की आवश्यकता अनुसार पात्रों को अभिनय करने का निर्देश देता है। मतलब एक निर्देशक होता है, वो कथावस्तु तैयार करता है और संवाद की आवश्यकता के अनुसार पात्रों को अभिनय दिया जाता है कि जो पात्र होंगे उसमें कुछ मुख्य पात्र होते हैं, कुछ गौण पात्र होते हैं, तो उनको संवाद करने और अभिनय करने का क्या देता है, निर्देश देता है। कौन? निर्देशक। नाटक क्या है? तो नाटक रंगमंच के माध्यम से जीवन के अर्थात को प्रस्तुत करने का माध्यम है। हिंदी साहित्य की वह विधा है, मतलब हिंदी साहित्य का वह प्रकार या ढंग है जिसमें हम न केवल पढ़कर, सुनकर, बल्कि देखकर किसी भी समस्या, संदेश, विषय के बारे में जानकारी ले सकते हैं। किसके द्वारा? नाटक के द्वारा। कैसे? पढ़कर, सुनकर और देखकर। जैसे कविता है तो उसका एक प्रकार है, एक माध्यम है कि उसको हम पढ़ सकते हैं और, और कभी-कभी गा सकते हैं, लेकिन जो नाटक होता है उसको हम पढ़कर, सुनकर और देखकर भी समस्या का समाधान कर सकते हैं। जैसे दहेज प्रथा पे लोग नाटक करते हैं तो या तो उसको हम लिख सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं और देखकर जो सान-, जो जानकारियां हैं उसको हम इकट्ठा करते हैं। बल्कि इसके द्वारा किसी भी समस्या के मूल तक भी पहुंचा जा सकता है। भारत में ही नाट्यशास्त्र की रचना सबसे पहले हुई थी। मतलब सबसे पहले नाट्यशास्त्र की रचना कहाँ हुई थी?
भारत में हुई थी और इसके प्रवर्तक कौन है? भरत मुनि जी हैं। तो नाटक की परंपरा हजारों सालों से चली आ रही है। बहुत पुरानी परंपरा क्या है? नाटक है। बहुत दिनों से नाटक की परंपरा चली आ रही है। इस विषय में सबसे प्राचीन ग्रंथ, सबसे प्राचीन जो ग्रंथ है हमारा क्या है? नाट्यशास्त्र को माना गया है। आचार्य भरत मुनि नाटक की उत्पत्ति दैवी शक्ति से मानते हैं। आचार्य भरत मुनि क्या कहते हैं कि नाटक की उत्पत्ति क्या है? देवताओं की शक्ति से हुई उत्पन्न हुआ है। नाट्यशास्त्र में नाटक विधा की चर्चा की गई है। कहीं कहीं इसे रूपक भी कहा गया है, अर्थात रूप का आरोप भी कहीं कहीं इसका होता है। किसका? नाटक का। नाटक को पंचम वेद भी माना जाता है। नाटक को कौन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नाटक को पंचम वेद भी माना जाता है। हिंदी नाटक का जन्म उन्नीसवीं सदी में माना जाता है। हिंदी का जो उत्पत्ति है वो क्या है? उन्नीसवीं सदी में माना जाता है। अब हम नाटक के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु पढ़ेंगे कि एक नाटक को लिखने में या करने में, अभिनय करने में या बनाने में कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं। तो पहला आपका है नाटक और अन्य विधाएं। नाटक में समय का बंधन, पर एक नाटक में क्या होना चाहिए? समय का बंधन होना चाहिए। नाटक के तत्व के बारे में, नाटक के विषय के बारे में, नाटक में स्वीकार एवं अस्वीकार की अवधारणा के बारे में हम पढ़ेंगे। नाटक की शिल्प संरचना के बारे में पढ़ेंगे। तो एक नाटक को लिखने या करने में इन सब का बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जगह है, मतलब महत्वपूर्ण स्थान है। नाटक और अन्य विधाएं, तो कहानी, उपन्यास और कविता, मतलब नाटक दृश्य काव्य की संज्ञा है। नाटक क्या है? दृश्य काव्य की संज्ञा है। नाटक पढ़ने सुनने के साथ साथ देखने के तत्व को समेटे हुए, मतलब नाटक को हम पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं और देख सकते हैं। नाटक अन्य विधाओं की तरह एक आयामी नहीं है, मतलब जो अन्य मतलब नाटक अन्य विधाओं मतलब जो कविता होता है इस और कहानी, उपन्यास, इसके अलावा एक आयामी नहीं है, ये बहुत आयामी है। इसको हम सुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं और देख भी सकते हैं। तो अब है नाटक में आवश्यक भाग। तो नाटक में आवश्यक भाग प्रारंभ, मध्य और समापन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसका हम प्रारंभ कैसे करेंगे, उसका मध्य क्या होता है और उसका the end अर्थात समापन क्या होता है। ये तीन बहुत ही जरूरी होते हैं। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो कि नाटक में आवश्यक भाग कितने होते हैं, तो तीन होते हैं, प्रारंभ, मध्य और समापन। नाटक के प्रमुख अंग, तो नाटक के प्रमुख अंग होते हैं समय का बंधन, शब्द, कथ्य।
कथ्य होता है, संवाद होता है, प्रतिरोध, द्वंद्व, प्राण बोलते हैं या भाषा भी बोलते हैं, चरित्र योजना, भाषा शिल्प, ध्वनि योजना, वेशभूषा, रंगमंचीयता। तो इन, ये बहुत ही क्या होते हैं, इनका भी स्थान होता है। नाटक के ये सब क्या होते हैं, तत्व होते हैं। तो पहला हमारा क्या है, समय का बंधन। तो नाटक में समय का बंधन समय सीमा में पूरा होना चाहिए। एक नाटक में क्या होना चाहिए, समय का बंधन समय सीमा में ही पूरा होना चाहिए। रचना किसी भी काल में हो, परंतु नाटक के मंच निर्देश वर्तमान काल में लिखे जाते हैं। मतलब रचना किसी भी काल में हो, चाहे प्रेजेंट, चाहे आपका प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, मतलब किसी भी में हो, वर्तमान, भूत, भविष्य में हो, लेकिन जो मंच का निर्देश होता है, जो हम मंच पे करते हैं, जैसे हम कोई भी नाटक करते हैं तो क्या, जैसे आप दहेज प्रथा पे कर रहे हैं तो हमेशा वो वर्त-, वर्तमान में काल में होता है, लिखा चाहे कि जिस काल में जाए, लेकिन जो उसका मंचन होगा वो क्या होगा, वर्तमान काल में ही लिखे जाते हैं। और एक मतलब वर्तमान काल में ही लिखे जाते हैं। और हम पीछे भी बताएँ कि नाटक के क्या होते हैं, तीन अंग होते हैं। और एक सफल नाटक मतलब भारत, भरत लिखित नाट्यम के अनुसार, भरत लिखित नाट्यशास्त्र के अनुसार हर एक अंक कम से कम चालीस मिनट का होना चाहिए। हर एक अंक कितने अंक का मिनट का होना चाहिए, चालीस अंक होना चाहिए। लेकिन महत्वपूर्ण और पौराणिक या ऐति, मतलब महत्वपूर्ण या ऐतिहासिक घटना की कहानी पर आधारित नाटकों की अवधि इससे अधिक भी हो सकती है, यह साठ से नब्बे मिनट तक भी हो सकती है। इसलिए उस, उसे में, इसलिए उसे भी समय को ध्यान में रखकर बांटने की क्या होती है, जरूरत होती है। अगला नंबर है शब्द। नाटक का शरीर। नाटक का शरीर वाचिक अर्थात बोले जाने वाले शब्द। नाटककार के लिए आवश्यक है कि अधिक से अधिक सांकेतिक और संक्षिप्त भाषा का प्रयोग करें। मतलब जो शब्द होंगे वो क्या होंगे, संकेत के हों, आपके अधिक क्या हो, संकेत किया गया हो, और उसका क्या हो, जो संक्षिप्त मतलब उसका संक्षिप्त मतलब छोटे शब्दों का, छोटे भाषा का प्रयोग हो। मतलब साहित्य की सभी विधाओं के लिए क्या होता है, आवश्यक होता है। शब्द साहित्य की सभी विधाओं के लिए आवश्यक होता है, चाहे वो कविता हो, कहानी हो या उपन्यास हो, सभी के लिए आवश्यक होता है। साहित्य की, साहित्य की ही दो विधाओं, कविता और नाटक के लिए शब्द का विशेष महत्व है। हमारे नाट्यशास्त्र में भी वाचिक अर्थात बोले जाने वाले शब्द को नाटक का शरीर कहा जाता है। तो कविता इससे आगे है, कविता शब्द से भी क्या है, आगे है। वैसे कहानी या उपन्यास में भी वर्णन घटित होता है। लेकिन अंतर यह है कि नाटक में वह कहानी सचमुच हमारे आंखों के सामने क्या होती है, घटित होती है। तो सब में शब्द की महत्ता है, चाहे वो नाटक हो या कहानी हो। भाषा, शब्दों में दृश्य बनाने की क्षमता। अच्छा नाटक वह है जो लिखे बोले शब्दों से अधिक ध्वनि करे। मतलब एक नाटक में लिखने से ज़्यादा क्या हो, मतलब लिखे बोले जाने से उसमें ध्वनि क्या हो, अधिक हो, उसमें क्या हो, ध्वनि अधिक हो। मतलब नाटककार के लिए जरूरी है कि वह अधिक से अधिक वो क्या करे, अधिक से अधिक क्या करे, अधिक से अधिक संक्षिप्त भाषाओं का प्रयोग करे। इसमें भी क्या करे, संक्षिप्त भाषाओं का प्रयोग करे और, और वाणिक न होकर, वाणिक न होकर क्रियात्मक अधिक हो, क्षमता भरपूर हो और वह शाब्दिक अर्थ से ज़्यादा व्यंजन की ओर ले जाए। शाब्दिक अर्थ से ज़्यादा किसकी ओर ले जाए, व्यंजन की ओर ले जाए। कथ्य, एक नाटककार को कुशल होना चाहिए। एक नाटककार को क्या होना चाहिए, कुशल होना चाहिए। नाटककार को शिल्प या संरचना की जानकारी जरूर होना चाहिए। एक नाटक के लिए जरूर होता है कि उसका कथ्य पहले कहानी के रूप को किसी की शिल्प फार्म अथवा संरचना के भीतर उसे क्या होता है, पिरोना होता है। इसके लिए नाटककार को शिल्प या संरचना की पूरी समझ, जानकारी या अनुभव होना चाहिए। यह बात हमेशा ध्यान में होना चाहिए कि नाटक को मंच पर मंचित होना है। यही कारण है कि एक नाटककार को रचना के साथ साथ एक क्या होना चाहिए, कुशल क्या होना चाहिए, संपादक भी होना चाहिए। संवाद, संवाद के बिना नाटक नहीं हो सकता। सशक्त संवाद अपने आप में वर्णित न होकर क्रियात्मक और दृश्यात्मक होते हैं। अनकहे संवाद को ही हम क्या कहते हैं, सबट्रैक्ट कहते हैं। इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं, सबट्रैक्ट कहते हैं। मतलब वह कौन सी चीज है जो एक सशक्त नाटक को एक कमजोर नाटक से अलग करती है। लिखे तथा बोले जाने वाले संवादों से भी ज्यादा उन संवादों के पीछे अनलिखे एवं अनकहे संवादों को ही जाना, जिन्हें अंग्रेजी भाषा में हम क्या कहते हैं, सबट्रैक्ट कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हैमलेट का एक प्रसिद्ध संवाद है, टू बी और not to be. ये क्या है, एक संवाद है। क्या है, संवाद है। अगला टॉपिक, अगला नंबर जो है, नाटक में स्वीकार में अस्वीकार की अवधारणा। तो नाटक एक जीवंत माध्यम है। ना, नाटक में स्वीकार एवं अस्वीकार की अवधारणा। तो नाटक एक जीवंत माध्यम है। नाटक की शक्ति उसमें असंतुष्टि, प्रतिरोध और अस्वीकार जैसे नकारात्मक तत्वों का होना। विषय, किसी विचार, व्यवस्था, समस्याओं के समर्थन में लिखे नाटक सफल नहीं हो सके। आधुनिक नाटकों को नायक के स्थान पर खलनायक माने जाने वाले चरित्र अधिक आकर्षित करते हैं। मतलब नाटक एक मतलब नाटक में विचारों का टकराहट स्वाभाविक होता है। नाटक स्वयं में एक जीवंत माध्यम है। कोई भी कोई भी दो चरित्र जब आपस में मिलते हैं तो विचार के आदान प्रदान में टकराहट पैदा होता है। ये क्या है? स्वाभाविक है। यही कारण है कि रंगमंच प्रतिरोध का सबसे क्या है? सशक्त माध्यम होता है। अगला नंबर है नाटक की, अगला नंबर है नाटक का, नाटक की शिल्प संरचना के लिए आज कई विकल्प नाटकों का ढांचा, लोक नाटक, पारसी नाटक आदि जो शेरो शायरी, गीत संगीत पर आधारित होता। आजकल के जो नाटक होते हैं उनमें शिल्प संरचना क्या होती है कि वो शेरो शायरी, गीत संगीत पर क्या होता है? आधारित होता है। वो क्या होता है? गीत संगीत पर आधारित होता है। मतलब नाटककार को पहले घटनाओं का चुनाव करना पड़ता है, फिर उन्हें एक निश्चित क्रम में रखना होता है। एक अच्छा नाटक वही है जो कथा को आपसी बहस मुहासियों से आगे बढ़ाए। मतलब नाटक को रंगमंच जैसी विधा का सृजन मूल अस्वीकार के भीतर से ही क्या होता है? होता है। तो एक वो आजकल के जो नाटक होते हैं वो शेरो शायरी, गीत संगीत पर ही क्या होते हैं? आधारित होते हैं। तो इसके कुछ क्वेश्चन आंसर हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। जैसे प्रश्न नंबर एक है, जैसे आपका प्रश्न नंबर एक है, जैसे नाटक की रचना प्रकृति से संबंधित। तो प्रश्न नंबर एक आपका है कि स्पष्ट कीजिए कि नाटक की कहानी बेशक भूतकाल या भविष्यकाल से संबंधित हो, तब भी उसे वर्तमान काल में ही घटित होना पड़ता है। तो क्या है, नाटक चाहे अपनी किसी भूतकालीन रचना को ले या किसी अन्य लेखक की रचना को चाहे वह भविष्य काल की हो, वह दोनों परिस्थितियों में नाटक का मंचन वर्तमान काल में ही कर ही करेगा। इसलिए नाटक के मंचीय निर्देश हमेशा वर्तमान काल में लिखे जाते हैं, क्योंकि नाटक का कभी भी मंचन हो तो वह वर्तमान काल में ही घट, मतलब कहने का मतलब हो कि नाटक हम किसी काल में लिखें, लेकिन जब उसका मंचन होगा तो किसमें होगा? हमेशा वर्तमान काल में ही होगा। ये आप लोगों को ध्यान रखना है।
नाटक किसे कहते हैं? तो भारतीय काव्य शास्त्र में नाटक को दृश्य काव्य कहा गया है। नाटक में संवाद होते हैं। अभिनेता, अभिनेताओं का गुण ही नाटक को साहित्य की अन्य विधाओं से अलग करता है। एक निर्देशक द्वारा निर्देशित विभिन्न अभिनेताओं द्वारा अभिनीत तथा अन्य रंगकर्मियों की सहायता से ही इसे दर्शकों के लिए रंगमंच पर प्रस्तुत किया जाता है। प्रश्न नंबर अगला है, नाटक लेखन में समय का बंधन क्या है? यह किस प्रकार रचना पर अपना असर डालता है? लगभग सौ से अस्सी से सौ शब्दों में उत्तर लिखिए। तो इसका प्रश्न क्या है? नाटक को प्रारंभ से लेकर अंत तक एक निश्चित समय सीमा में पूरा होना चाहिए। उसका जो समय सीमा होता है और एक निश्चित होता है, जैसे हम बताए हैं कि कम से कम 48 मिनट का हो, और यदि बड़ा हो, विस्तारित हो तो 60 से 90 मिनट का भी हो सकता है। भूतकाल या भविष्यकाल में विस्तारित नाटक को हमेशा वर्तमान काल में घटित होना अनिवार्य है। ये पहले भी बता चुके हैं। नाटक के प्रवाह को स्थगित नहीं किया जा सकता है। दर्शकों द्वारा नाटक देखने की क्षमता का भी प्रभाव लेखन पर भी पड़ता है कि दर्शक कितने देर नाटक को देख सकते हैं। अगला नंबर है, नाटक और साहित्य की अन्य विधाओं में क्या अंतर है? तो साहित्य में कविता, कहानी, उपन्यास, निबंध आदि अनेक विधाएँ आती हैं। नाटक भी इन्हीं विधाओं के समान साहित्य के अंतर्गत आता है, किंतु नाटक में कुछ निजी विशेषताएँ होती हैं जहाँ साहित्य की अन्य विधाएँ केवल पढ़ने या सुनने तक ही सीमित हैं। वही नाटक पढ़ने सुनने के साथ साथ देखने के तत्व को भी अपने अंदर समेटी है। उसका यही गुण उसे साहित्य की अन्य विधाओं से अलग करता है। अगला प्रश्न है, नाटक के पात्र कैसे होने चाहिए? जो नाटक होगा उसके पात्र कैसे होने चाहिए? तो नाटक के पात्र कैसे होने चाहिए? नाटक में चित्रित पात्र जीवन से जुड़े हुए तथा अपने आसपास के परिवेश के ही होने चाहिए। नाटक में इस प्रकार के पात्र नहीं होने चाहिए जो सपाट, सतही अथवा एक विशेष टाइप के हों। नाटक में नाटक में नाटक में चित्रित पात्र अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के होने चाहिए। मतलब कोई अच्छा भी हो, कोई बुरा है, मतलब अच्छा बुरा दोनों प्रकार के जो पात्र होने चाहिए वो होने चाहिए, चाहे वो गौण हो या मुख्य हो। जिस प्रकार रोजमर्रा की जिंदगी में किसी व्यक्ति को सिर्फ अच्छा बुरा नहीं कह कह सकते, उसी तरह नाटक की कहानी में भी चरित्रों के विकास में इस बात का ध्यान रखा जाए कि वे स्थितियों के अनुसार अपनी क्रियाओं प्रतिक्रियाओं को व्यक्त करते चले। मतलब नाटक में दोनों प्रकार के पात्र रखने चाहिए, अच्छे बुरे और जैसे दिन मतलब पूरे दिन हम किसी व्यक्ति को मतलब रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम किसी को अच्छा नहीं कह सकते और न हम किसी को क्या कह सकते हैं, बुरा कह सकते हैं। इसलिए हमें मतलब नाटक में जो पात्र रखने हैं वो अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के रखना है। अगला नंबर है, नाटक की भाषा शैली कैसी होनी चाहिए। तो नाटक की रचना मुख्य रूप से रंगमंच पर प्रस्तुत करने के लिए की जाती है, इसलिए इसकी भाषा सहज, स्वाभाविक और प्रसंग के अनुकूल होनी चाहिए। यदि नाटक में चित्रित परिवेश मतलब ऐतिहासिक है, पौराणिक का मतलब होता है ऐतिहासिक है, तो उसकी भाषा तत्सम प्रधान हो सकती है, संस्कृत की तरह हो सकती है। इसी प्रकार से आधुनिक काल के नाटकों में कड़ी बोली मतलब खड़ी बोली के साथ साथ अंग्रेजी, उर्दू, फारसी आदि भाषाओं के शब्दों का प्रयोग हो सकता है। मतलब मतलब इस समय आधुनिक काल में नाटकों में अंग्रेजी भी हम कर सकते हैं, उर्दू, फारसी आदि भाषाओं का प्रयोग कर सकते हैं। नाटक के विभिन्न तत्वों पर प्रकाश डालिए। तो नाटक के विभिन्न तत्व होता है, समय का बंधन हम बताए हैं कि किसी भी नाटक को लिखने का समय का बंधन होना चाहिए कि मतलब एक दर्शक कितनी दिन नाटक को देख सकता है और, और क्या कम से कम 48 मिनट का होना चाहिए। यदि ऐतिहासिक लंबा है तो 60 से 90 मिनट तक हो सकता है। हम शब्द के बारे में भी बता दिए हैं, कथ्य के बारे में भी बता दिए हैं, संवाद के बारे में भी और शिल्प के बारे में भी। तो ये होते हैं नाटक के विभिन्न तत्व। अगला क्वेश्चन है, नाटक में शब्द का क्या महत्व है? तो शब्द साहित्य की प्रत्येक विधा का आधारभूत अंग है, किंतु नाटक और कविता के लिए शब्द का विशेष महत्व होता है। नाटक में प्रयुक्त शब्दों में दृश्य और उच्चरित किए गए शब्दों में से भी ज्यादा उस तथ्य को ध्वनि करे जो लिखा या बोला नहीं जा सक नहीं जा रहा। नाटक में अस्वीकार की स्थिति को स्पष्ट करें। तो नाटक में अस्वीकार की स्थिति, तो नाटक स्वयं में एक जीवंत माध्यम है। कोई भी दो चरित्र जब आपस में मिलते हैं तो विचारों के आदान प्रदान में टकराहट हो टकराहट होना क्या है, स्वाभाविक है। यही कारण है कि रंगमंच प्रतिरोध का सबसे सशक्त माध्यम है। वह कभी भी यथास्थिति को स्वीकार कर ही नहीं सकता। इस कारण उसमें अस्वीकार की स्थिति भी बराबर बनी रहती है। मतलब जब समाज में मतलब नाटक ही क्या है, जीवंत माध्यम है, मतलब जब दो लोग रहते हैं तो आपस में टकराहट मिलता है, तो वहाँ पे अस्वीकार और स्वीकार दोनों की भावना क्या होती है, उत्पन्न होती है।
नाटक की शिल्प संरचना पर प्रकाश डालिए। तो नाटक के अंतर्गत सर्वप्रथम कहानी के रूप को किसी भी शिल्प फार्म अथवा संरचना के भीतर पिरोना होता है। इसके लिए नाटक के शिल्प की जानकारी होना आवश्यक होता है। यह बात सदैव ध्यान में रखनी चाहिए कि नाटक का मंचन मंच पर होता है, इसलिए एक नाटककार को रचना के साथ साथ कुशल क्या होना चाहिए, संपादक भी होना चाहिए। कि जो नाटककार है वो मंच पे प्रस्तुत होना होता है, मतलब नाटक का मंचन होना होता है, इसलिए एक नाटककार को रचनाकार के साथ साथ क्या होना चाहिए, कुशल संपादक भी होना चाहिए, तभी नाटक सफल हो सकता है, अन्यथा वो सफल नाटक नहीं हो सकता है। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। शुक्रिया, धन्यवाद।